तो जो चीज़ सोचकर आप इस वीडियो के अंदर आए हो पहले उसको क्लियर कर लेते हैं कि M15 तो आज ही लॉन्च हुआ है, तुमने इस डिवाइस को एक सप्ताह से ज़्यादा कैसे यूज़ कर लिया। दूसरी बात, एक ही वीडियो में दो फोन का रिव्यू कैसे कर सकते हो? तो इसका सिंपल सा जवाब है, दोनों एक ही फोन है, M15 और F15। बस नाम अलग है, एक आपको अमेज़न पर मिलता है, एक आपको फ्लिपकार्ट पर, पर दोनों एक ही फोन है। तो आप मुझे बताओ कि एक ही फोन को दो बार खरीदने का क्या सेंस बनता है। F15 जो कि पिछले महीने लॉन्च हो गया था, मैं इस फोन को काफी टाइम से यूज कर रहा हूँ। फोन अच्छा है लेकिन इसके अंदर भी कुछ कमियां हैं, वही जानने की कोशिश करते हैं। पहली बार चैनल पर आए हो तो लाइक करना, साथ ही साथ सब्सक्राइब करते हुए जाना। तो सबसे पहले बॉक्स कंटेंट में आपको एक फोन मिलता है और एक चार्जिंग केबल मिलती है, मतलब ना तो यहाँ पर कोई चार्जर दिया है और ना ही कोई कवर। लेकिन जैसे फ्लिपकार्ट के ऊपर बंडल ऑफर था, यहाँ पर भी आपको 299 के अंदर इनका चार्जर मिल जाएगा, तो आप इसको खरीद सकते हो। अब सीधे फोन के डिजाइन पर आते हैं। तो फोन का डिजाइन काफी सिंपल रखा है, देखने में फोन बिल्कुल वैसा ही है जैसे सैमसंग के बाकी फोन्स होते हैं। बिल्ड क्वालिटी प्लास्टिक का, बट काफी सॉलिड फील होता है। पीछे मैट फिनिश दिया है तो फोन जल्दी से गंदा नहीं होगा, लेकिन फिर भी सेफ एंड साइड में आपको सजेस्ट करूंगा कि पहले दिन से आप इसके साथ में कवर यूज कर लेना और लगे आप यहाँ पर टेम्पर्ड भी लगवा लेना, क्योंकि डिस्प्ले पे कोई भी स्क्रीन प्रोटेक्टर नहीं दिया। बाकी इन हैंड फील फोन का उतना अच्छा नहीं है, क्योंकि फोन के अंदर आपको 6000 एमएच की काफी बड़ी बैटरी मिलती है, जिसकी वजह से इसका वेट थोड़ा सा ज्यादा हो जाता है, लगभग 217 ग्राम के आसपास। अब सिक्योरिटी के लिए यहाँ पर साइड फिंगरप्रिंट सेंसर दिया है, जो कि मुझे लग रहा है कि अभी के टाइम काफी स्लो काम कर रहा है। बाकी डिस्प्ले के अंदर यहाँ पर आपको 6.5 इंच का full H D plus ninety hertz U notch display है, जो कि थोड़े बड़े बेजल्स लेकर आता है। तो हाँ, आप इसको एक आउटडेटेड डिस्प्ले बोल सकते हो, लेकिन एक चीज काफी अच्छी है कि एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले, तो डिस्प्ले क्वालिटी आपको यहाँ पर काफी कमाल की देखने को मिलेगी। अच्छे कलर्स के साथ साथ डिटेल्स ये डिस्प्ले काफी अच्छी प्रोड्यूस करता है। यूट्यूब पर 2K resolution तक की वीडियोस आप देख सकते हो। साथ ही साथ डिस्प्ले में वाइड वन एल वन का सपोर्ट भी है, एचडीआर कंटेंट का सपोर्ट नहीं है। बाकी साउंड के लिए यहाँ पर आपको सिंगल स्पीकर दिया है, लेकिन सिंगल स्पीकर होने के बावजूद जो लाउडनेस है वो आपको अच्छी खासी देखने को मिलती है और ईयरपीस के अंदर आपको डॉल्बी ऑडियो का सपोर्ट भी यहाँ पर देखने को मिलेगा। अब इस फोन का अगला जो फीचर है उसको लेकर काफी बातें की जा रही है कि इस फोन में आपको इस बार एक्सिनोस का नहीं बल्कि मीडियाटेक का प्रोसेसर देखने को मिलता है। मीडियाटेक 6100 प्लस प्रोसेसर है, L P D D R four X RAM, U F S two point two का स्टोरेज है। इसके जो अनटू स्कोर है वो साढ़े तीन लाख के आसपास निकल कर आते हैं। तो प्रोसेसर वाइज तो कोई दिक्कत नहीं है, बजट सेगमेंट के अकॉर्डिंग काफी अच्छा प्रोसेसर है, लेकिन यहाँ पर जो सैमसंग है ना उसने इस प्रोसेसर को उतना अच्छे से ऑप्टिमाइज नहीं किया। अब इस फोन को लिए सिर्फ एक महीना भी नहीं हुआ और फोन अटकना शुरू हो गया। ये चीज खुद आपके सामने है, आप खुद यहाँ पर देख सकते हो कि फोन कितना ज्यादा लैग करना शुरू हो गया। नॉर्मल ऐप ओपनिंग के अंदर इतनी ज्यादा दिक्कत आ रही है, जिसका एक सोल्यूशन ये भी हो सकता है कि ये एक फोर जी बी वेरिएंट है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा अगर आप इस फोन को लेने का सोच भी रहे हो ना तो यहाँ पर आप सिक्स जी बी वेरिएंट के साथ ही जाना। रीजन बताता हूँ क्यों। इस फोन के साथ में जो सॉफ्टवेयर प्रॉमिस है वो सैमसंग ने काफी बड़े किए हैं। चार साल के ओएस अपडेट और पाँच साल के सिक्योरिटी अपडेट आपको देखने को मिलेंगे। टाइम के साथ जैसे जैसे इस फोन में अपडेट्स आएंगे फोन आपको डेफिनेटली स्लो फील होगा, तो ऐसे के अंदर जो हायर रैम है वो आपको डेफिनेटली कहीं ना कहीं थोड़ी सी हेल्प कर सकती है। बाकी गेमिंग की बात करें तो इस फोन के साथ में आप कैजुअल गेमिंग कर सकते हो। अब जैसा कि मैंने बोला कि इस फोन के प्रोसेसर को सैमसंग ने उतना अच्छे से ऑप्टिमाइज नहीं किया, तो गेमिंग के टाइम आपको काफ़ी सारे फ्रेम ड्रॉप्स यहाँ पर देखने को मिलेंगे।
इवन गेमिंग के टाइम अगर आप अदर ऐप भी यूज़ करोगे ना तो ये फोन अपनी परफॉर्मेंस को काफ़ी ज़्यादा ड्रॉप कर देता है, तो ये चीज़ आप थोड़ी सी ध्यान में रखना। बाकी सॉफ्टवेयर के अंदर आपको out of the box Android 14 मिलता है, पाँच साल के जो अपडेट्स हैं वो भी आपको इसके साथ में मिलेंगे। सॉफ्टवेयर वैसे तो ऑप्टिमाइज है, लेकिन हल्के फुल्के जिटर्स आपको यूआई में डेफिनेटली कहीं ना कहीं देखने को मिलेंगे। सैमसंग का यूआई है तो फीचर्स आपको यूआई में सारे मिल जाएंगे। इवन सिक्योर फोल्डर का ऑप्शन और नॉक सिक्योरिटी का ऑप्शन भी आपको इस फोन के साथ में देखने को मिलेगा। और शुरुआत में आपको कुछ ब्लॉटवेयर्स भी देखने को मिलेंगे जिनको आपको अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। और कुछ टाइम बाद मैंने यहाँ पर देखा एक सैमसंग का बैनर टाइप का कुछ बना हुआ था जहां पर ऑलवेज आपको एड्स वगैरह देखने को मिलते रहते हैं। बात करें इस फोन के बैटरी फीचर की तो छह हज़ार एम एच की काफी बड़ी बैटरी इस फोन के साथ में आपको देखने को मिलेगी। ये फोन 25 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है, बट चार्जर आपको आउट ऑफ the box देखने को नहीं मिलेगा, वो आपको अलग से परचेज करना पड़ेगा। अभी बंडल ऑफर में परचेज कर लोगे तो 299 के आसपास आपको मिल जाएगा। आगे चलकर हो सकता है वो आपको हज़ार बारह सौ के आसपास देखने को मिले। बाकी बैटरी बैकअप इस फोन का बहुत ही कमाल का है। अच्छा खासा यूजेस करने के बाद भी एक से डेढ़ दिन का बैटरी बैकअप ये फोन बहुत ही आराम से निकाल लेगा। नेटवर्क में जैसे कि एक फाइव जी फोन है, फाइव जी के तेरह बैंड सपोर्ट करता है, वी ओ आर का सपोर्ट भी यहाँ पर आपको दिया है। फाइव जी प्लस तो मुझे देखने को नहीं मिला, बाकी फाइव जी की स्पीड यहाँ पर अच्छी देखने को मिल रही थी। कॉलिंग के लिए इस फोन में आपको डुअल माइक मिलता है, कॉल क्वालिटी काफी अच्छी है, साथ ही साथ साइलेंट कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन भी आपको मिल जाएगा। सिम कार्ड ऑप्शन में हाइब्रिड सिम कार्ड स्लॉट है, दो सिम कार्ड या फिर एक सिम या एक मेमोरी कार्ड यूज कर सकते हो। अब वीडियो के अंदर आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इस फोन के कैमरास के बारे में, लेकिन उससे पहले अभी तक आप वीडियो में आ चुके हो, कहीं पर भी वीडियो पसंद आ रहा है तो जल्दी से लाइक कर दो, साथ ही साथ एक अच्छा सा कमेंट कर दो ताकि वीडियो ज्यादा लोगों तक पहुंच सके। अब कैमरा में यहाँ पर मेन कैमरा पचास मेगापिक्सल का है और पांच मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड। मेन कैमरा से अगर आप फोटोज लेते हो तो डिटेल्स काफी अच्छे होते हैं। इसके अलावा कलर और स्किन टोन्स भी यहाँ पर काफी अच्छे देखने को मिलेंगे। कैमरा इस फोन का आपको डेफिनेटली काफी पसंद आएगा क्योंकि सैमसंग का कैमरा ऑप्टिमाइजेशन काफी ज्यादा अच्छा होता है। मेन कैमरा डायनेमिक रेंज और लाइट कंट्रोल को भी काफी अच्छे से कर लेता है, चाहे नॉर्मल फोटो या फिर इसके पोर्ट्रेट फोटोज। अगर रात में रेयर कैमरा यूज करते हो तो फोटोज काफी ब्राइट होते हैं, कलर्स अच्छे होते हैं, स्किन टोन्स अच्छे होते हैं, साथ ही साथ नॉइस यहाँ पर आपको उतना ज्यादा देखने को नहीं मिलेगा। तो overall camera is really good. अब बात करते हैं सेल्फी की, तो यहाँ पर तेरह मेगापिक्सल का सेल्फी है जहां से फोटोज अच्छे आते हैं। जूम करते हो तो डिटेल्स आपको थोड़े से कम लगेंगे, बाकी कलर्स और स्किन टोन्स काफी अच्छे होते हैं। सेम चीज पोर्ट्रेट शॉट्स के साथ में हल्का सा एज डिटेक्शन के ऊपर थोड़ा सा काम करने की जरूरत है, बाकी ओवरऑल सेल्फी काफी अच्छा है। रात में सेल्फी कैमरा यूज करोगे तो फोटोज काफी ब्राइट होते हैं, लेकिन डिटेल्स आपको दिन के मुकाबले बहुत ही कम देखने को मिलेंगे। बाकी स्किन टोन्स और कलर्स बिल्कुल कंसिस्टेंट रहते हैं। अब मेन कैमरा के अलावा पांच मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस भी यहाँ पर दिया है जो कि डिसेंट टाइप का परफॉर्म करता है। डिटेल्स कम होते हैं लेकिन कलर और लाइट कंट्रोल यहाँ पर काफी सही है। वीडियोस की अगर बात करें तो रेयर कैमरा हो या फिर फ्रंट कैमरा, दोनों से ten eighty P thirty F P S तक का ही ऑप्शन आपको मिलता है। क्वालिटी काफी अच्छी होती है, लेकिन सेल्फी के अंदर जो स्टेबलाइजेशन है वो मुझे काफी कम देखने को मिला। अब फाइनल कंक्लूजन की बात करें कि फोन कैसा है, लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए, तो गाइस देखो अगर आपको पंद्रह हज़ार से कम के बजट में एक सैमसंग का स्मार्टफोन चाहिए तो ये आपके लिए काफी अच्छा ऑप्शन है। बस आप ध्यान में रखना कि यहाँ पर आपको चार्जर अलग से परचेज करना पड़ेगा और यहाँ पर आपको फोर जी बी नहीं बल्कि सिक्स जी बी वेरिएंट के साथ ही जाना है। परफॉर्मेंस इसके साथ में आपको डिसेंट टाइप की मिलेगी, ज्यादा गेमिंग वगैरह नहीं कर सकते, कैजुअल गेमिंग आप कर सकते हो, तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। बाकी इस प्राइस बजट में आपको थोड़ी अच्छी खासी गेमिंग करनी है तो और अदर ऑप्शन भी मार्केट में अवेलेबल है, वो आप चेकआउट कर सकते हो।
तो बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने आपको बता दिया कि फ़ोन में क्या अच्छा है क्या बुरा है। I hope ये चीज़ आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी अगर आप इस फोन को लेने का सोच रहे हो। तो आपको कहीं पर भी वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, साथ ही साथ सब्सक्राइब करते हुए जाना, क्योंकि ऐसे कंटेंट आपको इन फ्यूचर भी देखने को मिलते रहेंगे। मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।